Hello users, welcome to our YouTube channel. चलिए देखते हैं आज के दिन Crypto मार्केट की क्या हालात है, Crypto मार्केट में क्या चल रहा है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी अपडेट से। Dogecoin फाउंडेशन अनाउंस करता है न्यू फंड अपने कोर डेवलपर्स के लिए। Dogecoin फाउंडेशन की तरफ से 5 मिलियन डॉज एलोकेट किए गए हैं डेवलपर्स को, जो कि डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं इकोसिस्टम को। Dogecoin फाउंडेशन ये जो फंड है उसे मल्टी सिग्नेचर वॉलेट में मैनेज करेंगे इसके मेंबर्स, और इससे 3 आउट ऑफ 5 सिग्नेचर जो रहेंगे डॉज कोर डेवलपर्स को जाएँगे। इसकी जो कस्टोडियन है वो उसको कोई राइट नहीं होगा कि वो फंड को अपने हिसाब से मैनेज कर सके। और ये जो डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है डॉज वॉलेट से रिवॉर्ड्स के तौर पे डेवलपर्स को, उससे, अ, उनको रिवॉर्ड दिया जा रहा है जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, चाहे वो छोटा हो चाहे स्मॉल। तो एक तरह से डॉज की तरफ से अपने जो कंट्रीब्यूशन करने वाले लोग हैं उनको ये रिवॉर्ड दिया जा रहा है। साथ ही dogecoin डेवलपर की तरफ से एक जो र्यूमर उठ रहा था कि dogecoin जल्दी प्रूफ ऑफ स्टेक में मैकेनिज्म पे आ जाएगा, उसको डिक्लाइन किया गया है। उनकी तरफ से अनाउंस किया गया है कि वो, अ, अभी भी प्रूफ ऑफ वर्क पे ही मैकेनिज्म पे काम करेंगे, क्योंकि dogecoin जो है second largest proof of work cryptocurrency है और वो अप-, अ, अपने मैकेनिज्म को प्रूफ ऑफ स्टेक पे नहीं ले जाने वाले हैं। हमारी नेक्स्ट अपडेट है सुशी स्वैप की तरफ से। उनके सीईओ ने अनाउंस किया है न्यू टेकोनॉमिक्स को फॉर लिक्विडिटी। सुशी स्वैप की तरफ से एक नया अनाउंसमेंट आया है कि जो उसका ऑपरेशन है वो एज इट इज कंटिन्यू रहेंगे, बट उसकी जो टोकनॉमिक्स है उसमें लिक्विडिटी को बूस्ट करने और डिसेंट्रलाइजेशन को प्लेटफॉर्म पे और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए ये चीज़ें की जा रही है, ये इनिशिएट लिए जा रहे हैं। ये अनाउंस किया उनके सीईओ ने, जिसमें कि प्लान को रीडिजाइन किया जाएगा ताकि सुशी स्वैप की जो टोकनॉमिक्स है उसको अपग्रेड किया जाए। ये प्रपोजल जो है दिसंबर 30 को सुशी के फॉर्म पे आया। नाउ ये जो मॉडल रहेगा वो टाइम लॉक टायर के साथ इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसमें इमिशन बेस्ड रिवॉर्ड्स भी रखे जाएँगे, साथ ही टोकन बर्निंग मैकेनिज्म और लिक्विडिटी जो लॉक है प्राइस सपोर्ट के लिए, इन सब चीज़ों को लेके अपग्रेडेशन किया जाएगा। ये जो प्रपोज मॉडल है ये एलपीज जो है उसको भी, अ, किस तरह से लिक्विडिटी को लॉक किया जाएगा, बूस्टअप के लिए, इमिशन बेस्ड जो रिवॉर्ड्स के लिए, वो सारी चीज़ें इसमें बताई जाएँगी। साथ ही उससे रिलेटेड अपग्रेडेशन किए जाएँगे ताकि उसी स्वैप के, अ, टोकन को और ज़्यादा इनहेंस किया जा सके, उसके प्राइस में और अच्छा सुधार हो सके। ये जो रीडिज़ाइन किया जा रहा है सुशी स्वैप का टोकनॉमिक्स, उसको डिस्क्लोज नहीं किया गया है अभी, बट इससे रिलेटेड अपडेट जल्द ही मार्केट में रिवील की जाएँगी। नेक्स्ट अपडेट है bitcoin के मामले में। अगर देखा जाए तो bitcoin के जो कोर डेवलपर हैं उन्होंने ट्वेंटी टू हंड्रेड प्लस के बीटीसी हैक में खो दिए। bitcoin ओजी जो कोर डेवलपर रहे हैं उन्होंने अपनी पीजीपी की के साथ कॉम्प्रोमाइज किया है, जिसका रिजल्ट ये निकला है कि वर्चुअली उनके जो bitcoin है वो चोरी हो गए हैं।
वो one of the original core developer है जो bitcoin के पीछे जिन्होंने काम किया है। और इनकी तरफ से हैकर द्वारा इनकी जो प्रिटी गुड प्राइवेसी की थी, जिसे पीजीपी के नाम से जाना जाता है, जो एक कॉमन सिक्योरिटी मेथड होता है टू की इसके बीच में इनक्रप्ट इंफॉर्मेशन को गेन करने का, उसे चोरी किया गया है, जिसके बाद इस जो उनके कॉइन्स है बीटीसीज उनको चोरी किया गया है। जिसकी अगर वर्थ देखी जाए तो उन्होंने करीब 3.6 मिलियन प्राइस के बीटीसी खो दिए हैं। अगर क्वांटिटी में बात करें तो 216.93 बीटीसीज चोरी कर लिए गए हैकर द्वारा इस कोड डेवलपर से। तो ये एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वैसे तो बहुत सारे स्कैम्स Crypto मार्केट में होते रहते हैं, हैक्स होते रहते हैं, लेकिन कोड डेवलपर का इस तरीके से अपने बीटीसीज खो देना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। हमारी नेक्स्ट अपडेट है global crypto trade volume को लेके। इसमें एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन देखा गया दिसंबर 2022 में। अगर Crypto के मार्केट की बात करें तो daily cryptocurrency trade volume में ड्रॉप देखने को मिला है दिसंबर 2022 में। जनवरी फर्स्ट के डेटा ये शो करता है 22.95 बिलियन डॉलर की ट्रेड हुआ पिछले 24 घंटों में। अगर कंपेयर करें तो ये डबल अमाउंट दो हफ्ते पहले था 54.78 बिलियन डॉलर, जिससे कि सीधा ये रिजल्ट देखने को मिलता है कि दिसंबर मंथ में जो trading volume है उसमें काफी ज्यादा ड्रॉप देखने को मिला। नवंबर की अगर बात करें तो 54 डेज प्रायर में एफटीएक्स के कोलैप्स के बाद भी अगर trading volume देखा जाए Cryptocurrency का 115.33 बिलियन था। इस हिसाब से 46% तक लोअर गया है दिसंबर मंथ में Crypto ट्रेड वॉल्यूम, जो कि एक अच्छा डेटा नहीं है। साथ ही अगर स्टेबल कॉइन की बात करें तो 16.44 बिलियन ट्रेड वॉल्यूम रहा स्टेबल कॉइन का। And other another cryptocurrency volume की अगर बात करें तो वो भी जनवरी में भी डिक्लाइन हुई थी 2022 में। अनदर मंथ में मई, सितंबर और नवंबर में भी डिक्लाइन देखने को मिला। तो 2022 का अगर पूरा साल देखा जाए तो trading volume में काफी कमी देखी गई अकॉर्डिंग टू द डेटा. साथ ही स्टैटिक्स ये शो करते हैं कि <coughs> दिसंबर 2022 में अब तक का सबसे लो ट्रेड वॉल्यूम रहा है प्रीवियस मंथ के कंपैरिजन में, जिससे कि एक लैक ऑफ इंटरेस्ट देखा गया है Crypto मार्केट में, पोटेंशियल लोअर वॉल्यूम देखा गया है, जिससे ये पता चलता है कि आने वाले टाइम में हो सकता है Cryptocurrency इकोनॉमी में एक बुलिश साइन देखने को मिले जब लिमिटेड सेलिंग प्रेशर रहेगा। तो इस तरह से Crypto मार्केट के 2022 के हालात ये रहे थे। 2023 में हम उम्मीद करते हैं Crypto मार्केट अपना एक बुलिश पैटर्न दोबारा से दिखाएगा। नेक्स्ट अपडेट है luna classic बर्न के रेट को लेके, जो हाल ही में स्पाइक कर गया 6900% तक। 142 मिलियन luna classic को बर्न कर दिया गया पिछले 24 घंटों में। अगर हम टेरा luna classic के बर्न रेट की बात करें तो उसके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने 142 million Luna Classic new year वाले दिन में बर्न कर दिए। डेडिकेटेड लूना बर्न ट्रैकर के तरफ से ये डेटा शो होके आया है कि इतने बड़े अमाउंट में एक सिंगल ट्रांजैक्शन में 123.7 मिलियन लूना क्लासिक को बर्न कर दिया गया। और अगर देखा जाए काउंटिंग के हिसाब से 87% और लूना क्लासिक बर्न किए गए सिर्फ एक दिन में, जो कि एक बड़ा अमाउंट है, बड़ा ट्रांजैक्शन है। सेकंड ट्रांजैक्शन की अगर बात करें तो उसमें भी 18 मिलियन लूना क्लासिक को बर्न वॉलेट में ट्रांसफर कर दिया गया। इससे पता चलता है कि टेरा लूना क्लासिक की जो बर्निंग है वो काफी अच्छे रेट पे चल रही है। हो सकता है आने वाले टाइम में सिर्फ टेरा लूना क्लासिक के प्राइस में थोड़ा पंप देखने को मिले। और अगर देखा जाए तो इकोसिस्टम जो कोलैप्स हुआ था मई में, उसके बाद six, six point nine trillion Luna classic की सप्लाई रिड्यूस हुई थी। इसके जो सपोर्टर वैलिडेटर्स और एक्सचेंजेस हैं उन्होंने भी अगर देखा जाए thirty six point nine billion Luna classic को बर्न कर दिया, जो कि रिप्रेजेंट करता है टोटल सप्लाई का 0.5%। तो आज के लिए इतना ही। आगे आने वाली खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। Thank you.